Hello student, Study Medium channel में आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम उत्तराखंड bsc nursing एग्जाम के रिगार्डिंग अपडेट देने वाले हैं, जो कि उत्तराखंड bsc nursing का एग्ज़ाम है 2024 में, वो कब तक होगी, इसका फॉर्म कब आएगा, इसका सिलेबस पेपर पैटर्न क्या रहेगा, इसकी तैयारी कैसे करनी चाहिए और साथ में आपको ये भी बताने वाले हैं कि इसकी तैयारी हम किस तरीके से करेंगे ताकि गवर्नमेंट कॉलेज में सिलेक्शन आसानी से मिल पाए। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा, वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कीजिएगा। अगर आप चाहते हैं कि पल पल अपडेट का नोटिफिकेशन आपके टेलीग्राम पे भी मिलता रहे तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो जाइए, जिसका नाम है Study Medium. तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले हम ये बात करते हैं कि इस फॉर्म को कौन-कौन से स्टूडेंट भर सकते हैं। तो वैसे स्टूडेंट जो ट्वेल्थ पास आउट है या इस बार ट्वेल्थ का एग्ज़ाम दिए हैं, वो दोनों ही इस फॉर्म को भर सकते हैं। और इस फॉर्म को भरने के लिए एज क्या होनी चाहिए, तो यदि आपका एज सेवनटीन ईयर्स है, सत्रह साल है, तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। एज आपका सत्रह साल होना चाहिए जब तक ये फॉर्म निकलेगी तब तक। ओके, आप इस फॉर्म को भर सकते हो। अब एक क्वेश्चन का डाउट रहता है कि फॉर्म भरने के लिए कितना ट्वेल्थ में मार्क्स होना चाहिए। तो इस फॉर्म को भरने के लिए कोई स्टूडेंट फर्स्ट डिवीज़न हो ऐसा बिल्कुल नहीं है। मिनिमम आपका 45% अगर ट्वेल्थ में मार्क्स है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हो। ट्वेल्थ में subject क्या होने चाहिए, तो ट्वेल्थ में आपका subject physics, chemistry, biology अगर आपका है तो आप इस फॉर्म को आसानी से भर सकते हो। ओके, फॉर्म भरने के बाद एक आप लोगों को एंट्रेंस एग्ज़ाम देनी होगी और वो एग्ज़ाम का पैटर्न क्या रहेगा, तो उस एग्ज़ाम में आपको टोटल हंड्रेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ओके, और किसके subject से क्वेश्चन रहेगा, तो फिजिक्स से आपका ट्वेंटी क्वेश्चन, केमिस्ट्री से आपका ट्वेंटी क्वेश्चन, बायोलॉजी से, से आपका ट्वेंटी क्वेश्चन, ये तीनों ही आपको अलेवन और ट्वेल्व लेवल का क्वेश्चन देखने को मिलेगा। जो भी आपने अलेवन ट्वेल्व में पढ़ा है वहीं से क्वेश्चन आएगा। ये हो तो हो गया सिक्सटी मार्क्स, बाकी का बचा फोर्टी नंबर, जिसमें से आपका इंग्लिश से ट्वेंटी क्वेश्चन और मोस्ट इम्पोर्टेंट नर्सिंग एप्टीट्यूड से ट्वेंटी क्वेश्चन। इंग्लिश में सबसे ज़्यादा ग्रामर से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ग्रामर यदि आप पढ़ के जाते हो तो आसानी से इसे आप निकाल लोगे। और एक subject है आपका नया नर्सिंग एप्टीट्यूड। नर्सिंग एप्टीट्यूड इसे आपको पढ़ना बहुत ही ज़रूरी है। इसको आप कहाँ से पढ़ोगे तो मैं आपको आगे बताने वाली हूँ। ओके, तो अब बात करते हैं कि इस एग्ज़ाम का टाइमिंग क्या रहता है। तो इस एग्ज़ाम का जो टाइमिंग होता है दो घंटा होता है। टोटल दो घंटे में आपको वन हंड्रेड क्वेश्चन को सॉल्व करना पड़ेगा। ओके, तो हर एक क्वेश्चन पे आपको कितना नंबर मिलेगा, ये एग्ज़ाम टोटल हंड्रेड क्वेश्चन का होता है और हर एक क्वेश्चन पे आपको वन मार्क्स मिलेगा। सो ये जो एग्ज़ाम होता है टोटल हंड्रेड मार्क्स का होता है, फुल मार्क्स इसका हंड्रेड रहता है। ओके, तो मोस्ट इम्पोर्टेंट बात यह है कि क्या इसमें कोई निगेटिव मार्किंग भी होती है? तो अगर आप कोई भी क्वेश्चन गलत करते हो तो आपका कोई भी मार्क्स नहीं काटा जाएगा, मतलब इसमें कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं होती है। ओके, आप कितने भी अटेम्प्ट कर लो, जितने भी, अगर कोई गलती भी हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, आप हंड्रेड में हंड्रेड क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते हो। तो अब आते हैं हम इसका पेपर लैंग्वेज पे। तो इसका जो पेपर का लैंग्वेज होता है वो बाइलिंगुअल होता है, हिंदी भी होता है और इंग्लिश में ही होता है। आपका एक ही पेपर में एक साइड हिंदी से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और एक साइड इंग्लिश से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। ओके, तो अब इस एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए कितना मार्क्स लाना होगा यह जानना भी जरूरी है। आपका कट ऑफ क्या रहता है? तो ओवरऑल इसका जो कट ऑफ होता है मिनिमम फिफ्टी परसेंट तक रहता है इसका कट ऑफ। मतलब सौ में से आपको अगर फिफ्टी मार्क्स आता है तो फिफ्टी तो लाना ही लाना है, फिफ्टी प्लस लाना पड़े तो आपको गवर्नमेंट कॉलेज में सीट मिल जाएगा। कम से कम पचास वाले को बहुत कम चांस रहता है गवर्नमेंट कॉलेज मिलने का। अगर आप फिफ्टी प्लस भी लाते हो तो आपको आराम से गवर्नमेंट में सीट मिल जाएगी। ओके, इस फॉर्म को भरने की जो फीस लगता है वो क्या रहता है? तो इस फॉर्म को भरने की जो फ़ी होती है वो कैटेगरी वाइज अलग-अलग रहती है। ओके, अगर आप यूआर कैटेगरी से या ओबीसी कैटेगरी से या ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपको टू थाउजेंड पे करना होगा। यदि आप एससी या एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपको one hundred, one thousand five hundred रुपया चार्ज लगेगा। ये फॉर्म फ़ी है जो सभी स्टूडेंट को देना पड़ेगा। तो अब मैं आपको बता देती हूँ कि इस एग्ज़ाम में टोटल सीट कितना रहता है। तो इस एग्ज़ाम में आपका टोटल सीट टू हंड्रेड फोर्टी फाइव रहता है, जिसमें से दो टाइप के सीट रहता है, एक स्टेट कोटा के थ्रू और एक मैनेजमेंट कोटा के थ्रू होता है। तो वो अलग-अलग रहता है, फीस भी उसी के अकॉर्डिंग होता है, जिस कोटा के थ्रू आपको सीट मिलेगी उसी के अकॉर्डिंग आपको फीस भी लगेगी। तो अब मैं आपको बता देती हूँ ये फॉर्म कब निकलेगी। तो ये जो फॉर्म है आपका ओवरऑल देखा जाए तो अप्रैल के फर्स्ट वीक तक आपका फॉर्म देखने को आपके वेबसाइट में मिल जाएगा। जैसे ही इसका फॉर्म निकलेगा विद इन वन मंथ आपका एग्ज़ाम भी ले लिया जाएगा। ओके, तो I hope आप लोग का जो एग्ज़ाम है वो मई तक होगा।
ये एक्सपेक्टेड डेट है। आगे जैसे ही इसके रिगार्डिंग अगर कोई अपडेट आती है सबसे पहले आपको इसी चैनल में मिल, मिल जाएगी। तो इसके लिए आप चैनल पे बने रहिएगा, आपको अपडेट कर दिया जाएगा जैसे ही आपको फॉर्म मिलेगी। ओके, मतलब फॉर्म निकलने के बाद आपको वन महीने तक लगभग टाइमिंग मिलेगा ज़्यादा से ज़्यादा। तो अगर आप अभी से इस फॉर्म को निकलने का वेट मत कीजिए, अभी से आप तैयारी में लग जाइए, क्योंकि पाँच से पाँच सब्जेक्ट को आपको पढ़ना पड़ेगा तभी आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल पाएगी। इसमें सीट भी लिमिटेड रहती है, ज़्यादा सीट नहीं रहता है। तो तैयारी आपको अभी से करना पड़ेगा तभी आपको सिलेक्शन मिल पाएगा। तो अगर आप चाहते हैं कि गवर्नमेंट कॉलेज में सीट लेना है तो आप हमारे ऐप से ज्वाइन हो जाइए, इसमें आपका हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन हो जाएगा। आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, ऐप का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। यहाँ पे क्लासेस स्टार्ट हो चुकी है जिसका नाम है सफलता बैच। इसमें से आपको सभी सब्जेक्ट की तैयारी करवाई जा रही है, जिसमें Live Class है, Chapterwise note, weekly test, doubt session, practice है, सभी कुछ करवाया जा रहा है। ये मात्र आपको फाइव नाइन नाइन एक साल तक आपको पढ़ाया जाएगा। इतना सस्ता में आपको कहीं भी नहीं मिलने वाला है। इससे बाहर आपको कुछ और पढ़ने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। इसके अलावा आपको हमारे ऐप में एक क्वेश्चन बैंक मिलेगा, टेन थाउजेंड Objective Question का क्वेश्चन बैंक। इसमें आपके ऑल subject का क्वेश्चन रहेगा, Previous Year Question रहेगा, physics, chemistry, biology, English, nursing, aptitude सभी को इंक्लूड किया गया है। ओके, आपके एग्जाम में हंड्रेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं और यहाँ हमने टेन थाउजेंड Objective Question का एक क्वेश्चन बैंक लाया है। तो क्या आपको लगता है कि इससे बाहर क्वेश्चन पूछा जाएगा? बिल्कुल भी नहीं। ये क्वेश्चन बैंक एकमात्र फी के साथ आपको मिलेगी वन नाइन नाइन। ये हमारे ऐप में ही मिलेगा। अधिक जानकारी के लिए आप दिए गए हेल्पलाइन नंबर पर संपर्क करें। अगर आपको कोर्स को परचेज करने में कोई प्रॉब्लम हो रही हो तो आप अदर नंबर से भी आप हमारे हेल्पलाइन नंबर पे पेमेंट करके इस क्वेश्चन बैंक को परचेज कर सकते हो। तो जल्द से जल्द जाइए सभी स्टूडेंट हमारे ऐप को डाउनलोड कीजिए, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। तो आगे जैसे ही इस एग्जाम की रिगार्डिंग अगर कोई अपडेट आती है तो सबसे पहले आपको इसी चैनल में वीडियो के माध्यम से मिल जाएगी। तो चैनल को SUBSCRIBE कीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।